Hello friends, आपको curiosity में कमें स्वागत है, मैं हूँ सत्यम कारव और आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप आपकी वेब पीज में MarQ इंसर्ट कर सकते हैं So friends, आए स्टार्ट करते हैं Firstly, हम open करेंगे notepad Then हम friends, इसमें simple HTML coding यूज कर सकते हैं So मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ So friends, मैंने यहाँ पे simple HTML coding यूज करी है Then मैं आपको इसमें बताऊंगा कि कैसे आप MarQ इंसर्ट कर सकते हैं So friends, MarQ इंसर्ट करने के लिए आपको simply MarQ टैग यूज करना है जो है M-A-R-Q-U-E Friends, जो भी आप MarQ में लिखना चाहते हैं आप इसमें hyperlink, table, image, कुछ भी इंसर्ट कर सकते हैं मैं यहाँ पे simply लिख रहा हूँ Made by Satyam Kaurov Then friends, हम MarQ tag close करेंगे Then friends, हम इसको save करेंगे Save as पे जाके Friends, आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हैं इसे मैं यहाँ पे दे रहा हूँ M.STML Friends, आपको HTML का extension .STML Use करना है Then हम इसको save करेंगे Then हम desktop पे जाएंगे हम देख सकते हैं Save हो चुका है M करेंगे Then मैं इसको open करूँगा Friends, आप देख सकते हैं यहाँ पे MarQ में लिखा आ रहा है Made by Satyam Kaurov कि मैंने नूटपेड में लिखा रहा So friends, I hope आपको यह वीडियो पसंद आई हो So please मुझे subscribe करना ना भूले Thank you So